नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग मैं आपका दोस्त हो धर्मेन प्रताप सिंग राना आपके सामने फिर से आया हूँ प्यार से लोग मुझे राना सर बोलते हैं आप चाहिए हैं आप भी राना सर कह सकते हैं तेकि 365 Days Current Affairs का यह आपका दूसरा वीडियो है रेगुलर आपके आ रहे हैं आज के दिन का यह दूसरा वीडियो है आपका तो इसमें इंपॉर्टेंट जीच क्या है कि जो चीजे आपकी हो चुकी है उन से डिलेटेड नीज होते बर जो एक्जैम में आ सकते हैं उन एकेडेमी में देते हैं और उसे प्री में तकरीबन 67% questions आ चुके हैं अभी तक current में तो आप यह नहीं कह सकते हैं कि इसमें current ही है इसमें history and other additional subjects भी हम आपके add करके देते हैं तो आपको कहीं न कहीं help जरूर करता है आपके इस direction में कि आप चीजों को सही direction से कर पाएं तो आए बिना देरी के अपना lecture स्टार्ट करते हैं आज हम बात करने जा रहे हैं कैसी eminent personality की जो रातूरा सुपरस्टार बने हैं नीरत चोपड़ा जी ने लास्ट डे में गोल्ड मेडल जीता हमारे गोल्ड का सूखा पड़ा था बहुत गोल्ड हम नहीं जीत पा ने बहुत अच्छी चीज बोली जो इनका स्टेट्मेंट है ये cna news 18 को बोला था i can't explain my happiness injury was a roadblock इनको भी injury हुई थी but everyone supported me due to corona tokyo preparation was in doldrums सबसे बड़ी बात है कि corona की time पर किसी athlete की बहुत अच्छी practice हमारी country में नहीं हो पाई but i got to train abroad and play events but उसको foreign में खेलने का और events में खेलने का मौका मिला I was quite confident among the best from the world तो जाहिर सी बाते confident थे दुनिया के जितने भी best लोग है उनके साथ खेले इनको पता था कि ये दुनिया में एक अच्छा नाम कमा सकते हैं तो एक positive personality बनके सामने होते हैं जिम्नास्टिक का प्ली होता है इंडिया ने 127 athletes बेजे बेटा उन्हें में इसे छे साथ ही अच्छा perform कर पाएं होते एक बहुत बड़ी चीज़ होता है सोचिए 127 players बेजे तो कहीं ने कहीं एक concern हमारे लिए जरूर है कि हम ऐसा क्या करें हम अपने गोल्ड बढ़ा पाएं जैसे चाइना ने जब last year third आया था लास्ट ओलम्पिक में तो उसने एक आता कि इ उन्होंने अपना फंड्रेस कर दिया इंडिया गेम्स के लिए क्यों कुछ नहीं करता है बहुत बड़ा question है देखिए उन्होंने गोल्ड जीता वी वैलकम दें बड़ा आपसे में question पूछा जासा था वाई वी कांट डू वैल इन स्पोर्स तो इसमें इंडियन सोसाइटी human mentality यह सारी चीज़े आती हैं सरकारी नौकरी की इज़त करते हैं अब अब यह नहीं देखते हैं अगर गेम कोई अच्छा जीता है तो उसको सरकारी नौकरी हाथ हो हाथ मिल जारेगी नीरत चुपड़ा जी के अगर आप बात करेंगे तो ग्रेट जॉब हर्याना government उन्हें देही रही क्लास वन रैंक ऑफिसर यह बनी रहे हैं फंड्स ही ने मिली रहे हैं फिमसिटी ने मिली रही है तो इस पोर्ट भी काम करता है बर उसमें डेडिकेशन बहुत है हाड़ वर्क बहुत है इस चीज़ को कोई डिनाय नहीं कर सका आए नीरत चोपड़ा जी की बात मीरा भाई चानू ने दिया है कुष्टी में रवी कुमार दाहिया ने दिया है ठीक है human केजी कुष्टी में बजरंग पुनिया ने हमें ब्राँच दिया है दो हमारे पास silver लाये ध्यान रखिए गा इसके बाद पुरू सौकी में भी हमको ब्राँच मिला है इसके बाद ब सबसे बड़ी बात है ब्रॉंज तो हम लाते रहते थे यह बहुत बड़ी चीज नहीं है सिल्वर भी हम ले आते थे पर जिनों ने हमारा नाम रोशन किया है वो है गोल्ड में नीरत छोपड़ा जी तो इन पर धन वर्शा सम्मान वर्शा सब करा दी इनको हमने इतना दे दिय गता है अबीन वबंदर जी का केस आप धयान रखाया उनको इतना अब इतना कमर्शल को कौमर्शल नी मीटिंग से अतनी यह वह बंदा स्पोर्ट्स की प्रैक्तिस की हम सबसे बड़ी चीज एक्स्ट्रा बेनिट्स देने की कोंशिश्क करते हैं किसीने यह कमेंड दाला थ to them अगर आम इसे sports को सुधाने में लगा और अगले olympic पर focus करके funding करें तो ज्यादा अच्छा नहीं हो आपको ऐसे 70 gold medal मिल सकते हैं अगर आप सच में अपनी country में चीजों को इंप्रूफ करने की कोशिश करें अधिलीट में यह आता है ठीक है इसमें रनिंग आती है जंपिंग आती है थ्रूइंग आती है तो थ्रूइंग की गेम है यह जोड़ा निरत चुपड़ा इनिये सुबेदार बोला जाता है क्योंकि आर्मी के पोस्पर है 1997 में में पैदा वे 24 दिसम्बर इंडियन जैवलीन थ्रूइर है और फस्ट ट्रैक है इनका है ना हुई इस फस्ट ट्रैक एंड फिल्ड एथलीट और एक फिल्ड एथलीट है जोनियर ओलिम्पिक मेडल लिया में में image अश जूनियर कमीशन्ट इंको पैंट किया गया था जुनियर कम अफिसर के नाते इंडियन आर्मी में है ले Two सुब्यदार र ι lobb सिउक्पिझे स्ट पियागी कुछ मिला पहले 75 लाक और गुवर्मेन्ट आफ इंडिया ने दिया श्य करोड़ हडियान में धो confident अफ पंजाब 2 करोड मनीपुर, दो करोड़ वी से एक करोड़ मनीपूर एक करोड़ चिन्नई सूपर किंग और एक पस्नलाइस जर्सी 25 लाख एलेइन रियालिटी गुरूप ने दिया है गुरूग्राम में 75 लाख इंडियन ओलम्पिक एसोसेशन ने दिया है एक साल इंडिको से फ्री फ्लाइ कर सकते हैं मह हर्याना गौर्मेंट ने 50% कंसेशन भी दे रही है कोई भी चीज करीद ने कि इतनी चीजे इनको मिल चुकी है अब दूसरा क्वेश्चन आता है क्या हर्याना से हमारा स्पोर्ट के लिए बहुत आगे है यह बहुत बड़ा क्वेश्चन मारके कि हर्याना से ही maximum लोग क्यो नहीं कर पाते अधा इस से थे बड़े बड़े प्लेयर्स क्यों नहीं निकलते कोश्ती में हर्याना ही क्यों सबका बाप बना बैठा है यह सारी चीजे भी हमें देखनी पड़ेंगी और हमें सीरियसली देखना पड़ेगा कि इंडियन के ग्राउंड में सिर्क्रिकेट और होकी नहीं चलता बाकी गेम से भी में ध्यान देना है हमें इसके लिए प्रॉपर एसोचीशन बना के काम करना पड़ेगा बना काम नहीं होगा ओल्लंपिक में हमें फर्स रैंक एक कर मिली है कॉमनवेल्थ गेम्स में हमें एक मिल चुका है जबलें तुरू में एशिन गेम है जिसका अंसर आप लोग देंगे आपको ऐसे लिखिए कि क्या हम ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं कि हम अपने स्पोर्स को इंप्रूफ करें और यह एक दो मेडल से बहतर है हम भी टॉप त्री टॉप फाइफ रैंकिंग में रहें चोटी चोटी कंट्री यूके जैसी कंट्र कर सकती है वाई नौट वी एक सो चालिस करोड की पॉपुलेशन क्या साथ मेडल नहीं ला सकती ला सकती है इसके लिए सरकार को सुधरना है चीजे करनी है पर अब भी देखते हैं आगे क्या होता है आज इस लेक्चर में इतना ही अगले लेक्चर तक के लिए जैहिंद वन